में लाइट वगैरह है?
नहीं है। वोट मांगते हैं और क्या करेंगे?
हम्म। देश है वो खुले में शौच से मुक्त हो चुका है मतलब हर घर में शौचालय बन चुका
बिल्कुल झूठ किसी के नहीं है। करेंगे करेंगे फिर कुछ ना।
जी।
ऊपर से आवाज़ आएगी है नहीं है यहाँ? है भी पार्षद पार्षद खूब दिमाग मारो हमने राशन के बारे में फिर भी ना हमारा राशन।
हम्म। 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 सो जाते हैं ज़मीन पे अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। इस वक्त हम मौजूद हैं मथुरा में और मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Mathura, वृंदावन, गोकुल, गोवर्धन, ये कृष्ण की धरती है। यहाँ की रज रज में, यहाँ के कण कण में कृष्ण निवास करते हैं। लेकिन जहाँ पर हम मौजूद हैं ये वृंदावन है, वृंदावन का बिहार घाट है और इसी बिहार घाट पर मौजूद हमारे साथ कुछ लोग हैं जो गरीबी की हालत से पूरी तरीके से त्रस्त हैं, जिनके घर पूरी तरीके से टूट चुके हैं और इनके पास से रहने के लिए भी सही जगह नहीं मुहैया करवा पा रही है सरकार। यहाँ पर योजनाएं जो होती हैं तो कहीं ना कहीं इनकी दहलीज पर आते आते रुक जाती हैं। कहाँ वो रोक दी जाती हैं या कैसे रुकती हैं, ये एक बहुत ही गहरा सवाल है। ये ये वृंदावन है, मतलब कृष्ण और राधा के प्रेम की एक ऐसी भूमि जिसकी अमर गाथा पूरा विश्व गाता है। लेकिन इसी धरा पर कुछ ऐसे लोग हैं जिनके ना तो सर पर छत है और ना तो ज़मीनें हैं, जो रोड के किनारे फुटपाथ पर यूं ही लेट जाते हैं और अपना जीवन किसी हद तक गुजार रहे हैं। आइए बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जमुना।
कब से रह रही हैं यहाँ पर?
बहुत दिन है गए काफ़ी दिन है गए।
ए, उम्र कितनी होगी लगभग आपकी?
उम्र है मेरी छत्तीस साल की। तो छत्तीस नहीं ज़्यादा बेटा।
ए, जी।
पैंतालीस की लगभग हो।
जी। एक चीज़ हम ये जानना चाहेंगे कि जैसे आप लोग यहाँ फुटपाथ पे रहते हैं, घर वगैरह नहीं है आप लोग के पास?
हाँ घर है दो कमरा है हमने दो लड़कन की शादी कर ली तो उनने दे दिए मैंने।
जी। अच्छा, और कितने लोग हैं आपके पूरे परिवार में?
मेरे पूरे परिवार में ग्यारह लोग हैं।
ग्यारह लोग हैं और दो कमरे का मकान है, वो भी बेटों को आपने दे दिया शादी होने की वजह से।
दे दिए।
अब आप लोग फुटपाथ पे यूं ही रहते हैं। तो यहाँ के आप पैतृक निवासी हैं या फिर किसी कारणवश यहीं के निवासी हैं?
नहीं यहीं के निवासी हैं।
कभी जैसे सरकार की जो योजनाएं होती हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिलता है, स्वच्छ भारत अभियान के तहत शौचालय मिलते हैं, तो ये योजनाओं का लाभ आप लोगों को मिला अब तक?
नहीं मिला।
और
और इसकी तो चलेगा बेटा कितनी कितनी हम पे आफत पड़ी हमको राशन भी नहीं मिलता ऊपर ऑनलाइन से कट गया क्या हुआ?
जी। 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 और जो ये लॉकडाउन हुआ, आपको जब राशन भी नहीं मिलता तो लॉकडाउन रहा, डेढ़ दो साल से लॉकडाउन चला जो है तो सारी व्यवस्थाएं जो है तो अस्त व्यस्त थी, ना तो पर्यटक आ रहे थे ना कोई चीज़ें हो रही थी।
नहीं। नहीं मिलता है।
अब तो कैसे जीवन का गुजारा हुआ उस दौरान?
ऐसे ही जीवन का गुजारा हुआ, जैसे किसी को चावल मिलते हैं तो उनसे हम ले लेते, खरीद लेते, पैसा से खरीद लेते।
जी। जी।
जैसे माँ से मिलते राशन से तो हमको दो रुपये दो चार रुपये और महंगे मिल जाते हैं, ऐसे कर कर के समय पास।
जी। इस तरीके से किसी तरीके से गुजर बसर चलता है।
हाँ चल।
और कमाई का साधन क्या है, आमदनी का जरिया क्या है आपके?
अब तो कछु ऐसी आमदनी ना, का आमदनी है तुम बताओ।
जी। नहीं तो मतलब वही हम पूछना चाह रहे हैं कि समस्याएं तो बहुत सारी जीवन में हैं, क्योंकि जब कोई आमदनी का सही जरिया।
अब तो ये किराए की जी टमटम है ना, ये चलाते हैं किराए की जी।
जी। अच्छा, एक दिन का किराया कितना लगता है जब?
तीन सौ रुपये
तीन सौ रुपये। उसके बाद जो कमाई होती है तो वो अपने पास आती है, वही एकमात्र साधन है।
तो अपने पास आती है। तीन सौ वो देते हैं और सत्तर अस्सी रुपये उसके चार्ज करने के गाड़ी के।
जी। अच्छा, चार्जिंग के भी पैसे लगते हैं।
हाँ जी।
घर में लाइट वगैरह है?
नहीं है, अभी कट गई हमारी लाइट तो।
कारण क्या है कटने?
कारण ये हम हम पे बिल नहीं भरा गया बेटा, इसलिए कट गई।
हम्म।
अब सोच रहे हैं पेनल्टी लगेगी, गरीब आदमी क्या करें।
हम्म।
हम सोच रहे हैं बात करेंगे उनसे, हज़ार दो हज़ार रुपये महीना भरे करेंगे।
कितना बिल आता है लगभग एक महीने का आप लोगों?
एक महीना में बिल आवे चार सौ पाँच सौ रुपये का।
और लाइट क्या जलाती हैं, बिजली?
कुछ नहीं, एक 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 बल्ब दोनों कमरन में।
हम्म।
अभी गर्मी की वजह से एक एक पंखा और कुछ ना।
उसके बावजूद भी इतना हम्म इतना जो है तो खर्चा आता है, इतना बिल आता है।
टीवी भी नहीं है हमारे यहाँ, कुछ ना।
ना तो राशन कार्ड है आपके पास, ना तो प्रधानमंत्री आवास योजना है, ना तो शौचालय है।
नहीं है भैया, नहीं है,
देश की सरकार तो जो है तो मोदी जी और योगी जी कहते हैं कि हमारा जो देश है वो खुले में शौच से मुक्त हो चुका है, मतलब हर घर में शौचालय बन चुके हैं। ये झूठ है?
नहीं है जी, किसी बिल्कुल झूठ किसी के नहीं है।
जी।
हमारी छोटी सी बस्ती है, इसमें भी किसी के नहीं है।
जी।
जो काऊ जमाने में आपने खुद ही बनवा लिए, कोई एक आध ने तो भले नहीं काऊ के ना, कोई के ना है।
जी।
हमारी पूरी बस्ती में कोई के ना लेटरिन नहीं है।
जी। जी। कितने परिवार रहते होंगे इस बस्ती में, कितने लोग रहते हैं लगभग?
हाँ कम से कम पाँच सौ आदमी के लगभग।
पाँच छः आदमी तो होंगे, छोटे बड़े सब।
हम्म। कभी जब चुनाव आता है तो चुनाव के टाइम पर तो प्रचार करने के लिए लोग आते होंगे, नेता वगैरह।
वोट मांगते हैं और क्या करेंगे, कछु
हम्म। वादे भी करते होंगे कि मतलब हम ये कर देंगे, वो कर देंगे।
हाँ जे कर दें, कछु ना कर पावे कहीं,
अब फिर से चुनाव होंगे जो तो फरवरी में इस साल होंगे, तो फिर इस बार क्या इस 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 बार क्या कहेंगी जो तो जब कोई चुनाव प्रचार करने के लिए आएगा तो क्या कहेंगे उनसे?
फिर भी कहेंगे ऐसे। एक राशन भी ना समरवा सके वो लोग का। का कहें बताओ, जो समझ में।
मतलब जो सुविधाएं आपको नहीं मिल रही वो मिलनी चाहिए, तो उनसे क्या आप कहेंगे कि मतलब हमारी सुविधाएं जो है तो हमें दिलवाओ, किसको वोट देंगे, ये पूछना चाहते।
देखो बात समय तो बेटा सभी कह दे मैं करेंगे करेंगे, फिर कुछ ना है।
जी। जी।
फिर कोई बात भी आके पड़ जाए तो आवाज़ लगाओ तो ऊपर से आवाज़ आएगी, है नहीं है यहाँ, बाहर गए।
जब आए, जब वोट की ज़रूरत होगी तो घर घर आएंगे, जब आपकी ज़रूरत होगी तो फिर हैं ही नहीं घर में।
घर घर आए। है ही ना यहाँ बाहर गए।
कभी विधायक जी तीन चार साल हो रहे हैं, पाँच साल पूरे होने को हैं, कभी विधायक जी इस गली को भी झांकने के लिए आए, आप लोगों की हाल खबर लेने के लिए आए?
नहीं आ, कभी नहीं आए बेटा।
और सांसद तो हेमा मालिनी जी हैं आपके यहाँ, कभी देखा है उनको?
कभी नहीं नहीं देखा है।
ऊपर ऊपर से ही चुनाव जीत जाती हैं।
हाँ जी।
और इसके अलावा एक चीज़ और जानना चाहेंगे कि जैसे आप लोग फुटपाथ पे रहते हैं तो पुलिस वगैरह तो परेशान नहीं करती हैं आप लोगों को?
करती है तोड़ जाती है इसको सबको फिर दोबारा तान लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
किधर जाएंगे? समय तो पास करना पड़ेगा बेटा।
बहुत समस्याएं हैं।
पुलिस बहुत तंग करे तोड़ जावे वो मंगा के जेसीबी और उसको फंसा के तोड़ के नहीं अलग फेंक देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
फिर तान ले में।
क्योंकि अब उसके अलावा कोई जरिया ही नहीं है। जो ये पीछे पशु पाल पशु हैं तो ये आप लोगों की हैं।
हमारी ये गाय जी इन गाय के मारे जहाँ पे भी रखे हम वहीं पे सोना बैठना पड़े कहाँ ले जाए इसको।
हम्म। और कुल मिलाकर के अगर हम बात कहें कि आप लोगों की जो हालत है, जिस तरीके से ये खुले में सो रहे हैं उसी तरीके से आप लोग भी खुले में सो रहे होते हैं।
सो रहे क्या करें
एक इंसान होते हुए भी जो है तो सरकार और प्रशासन की अव्यवस्था के चलते ना तो आपको घर मिल पा रहा है, ना तो कोई भी चीज़ नहीं मिल पा रही है।
नहीं है भैया। ना यहाँ पे एक है भी पार्षद पार्षद खूब दिमाग मारो हमने राशन के बारे में फिर भी ना हमारा राशन।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुधरो ना है बिल्कुल।
पैसा वैसा देने से भी काम होता है क्या?
ना दो जगह ऑनलाइन कर दी मैंने।
सरकार से और सरकार के जो अधिकारी हैं उनसे कहना चाहेंगे कि ये जो वृंदावन है और वृंदावन जैसी बहुत सारी ऐसी गलियां हैं, ये हम मुख्य घाट पर हैं, ये एक यमुना नदी का प्रमुख तट है जहां पर ये एक 400-500 परिवारों की बस्ती है। कागज़ों में भले हमारा देश स्वच्छ भारत अभियान के तहत खुले में शौच से मुक्त हो चुका हो, लेकिन यहाँ रहने के लिए घर ही नहीं है, तो शौचालय की बात तो बहुत दूर की बात है। और यहाँ के हालात बहुत बद से बदतर हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी इस रिपोर्ट का असर सरकारी महकमे में उनके कानों में जू रेंगाने का काम करेगा और इन गरीबों को, इन मतलब कह सकें किस्मत के भी मारे हैं, सरकार से भी मारे हैं, लोगों के लिए कुछ ना कुछ सुविधा कराई जाए, इनको राशन मुहैया करवाया जाए, दो कमरे का मकान प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दिलाया जाए और साथ ही साथ शौचालय जैसी भी मूलभूत सुविधाओं का जो अभाव है इन्हें प्राप्त कराया जाए। बने रहिए द khabardar news के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।